हिमालय की पाँच सबसे रहस्यमयी जगहें जिनके रहस्य को आज तक वैज्ञानिक भी नहीं सुलझा पाए। नंबर पाँच, गुरुदोंगमार लेक। हिमालय में स्थित यह झील रहस्यमयी मानी जाती है। गुरु पद्म संभव का इस झील से संबंध बताया जाता है। सर्दी के मौसम में इस झील का पानी पूरी तरह से जम जाता था, जिससे यहाँ के स्थानीय लोगों को पीने के पानी के लिए काफी दिक्कत हुआ करती थी। और उन्होंने अपनी इस तकलीफ को गुरु पद्म संभव को बताया तो उन्होंने इस झील के एक भाग पर अपना हाथ रखा, जिसके बाद बेहद ठंड के दिनों में भी झील का यह स्थान जमता नहीं है। सबसे हैरानी वाली बात यह है कि इस स्थान को छोड़कर पूरी झील जम जाती है। सदियों से यह झील भी लोगों के लिए पानी का स्रोत है। माना जाता है कि गुरु पद्म संभव तांत्रिक थे, इसकी वजह से झील को रहस्यमयी माना जाता है और यह झील अभी भी पूरी तरह से बरकरार है और यहाँ के स्थानीय लोग इससे अपनी प्यास बुझाते हैं और वह लोग इस झील के पानी को काफी पवित्र भी मानते हैं। नंबर चार, कोंकाला पास। लद्दाख में स्थित कोंकाला दर्रा पर जाना बेहद कठिन है। यह स्थान बर्फ से ढकी हुई है। साल उन्नीस सौ बासठ में भारत और चीन के बीच युद्ध के बाद सहमति बनी थी कि दोनों देशों के सैनिक इस स्थान पर मार्च नहीं करेंगे, बल्कि दूर से ही इस स्थान की निगरानी रख सकते हैं। तब से ही यह स्थान वीरान है। स्थानीय लोगों के मुताबिक कोंकाला दर्रा पर कुछ सिद्ध पुरुष जाते हैं। इस स्थान पर यूएफओ उन्हें दिखाई देता है। अगर आप यूएफओ को देखना चाहते हैं तो इस स्थान पर देख सकते हैं। बताया जाता है कि इस स्थान पर हर महीने एलियन आते हैं। लोगों के इस स्थान पर कम आने जाने की वजह से यूएफओ में सवार होकर एलियन आते हैं। आज तक कोई भी यूएफओ के रहस्यों को सुलझा नहीं पाया है और इसीलिए यह जगह दुनिया भर में चर्चा में रहती है। और क्या आप एलियन देखने के लिए इस जगह पर जाना चाहेंगे? कमेंट में जरूर बताना। नंबर तीन, गंगखर पुनसुम। दुनिया में गंगखर पुनसुम को सबसे ऊंचा पर्वत माना जाता है। जानकारों की माने तो यह इकलौता एक ऐसा पर्वत है जिस पर अभी तक कोई नहीं पहुंच सका है। दुनिया में यह पहला पर्वत है जिस पर आज तक कोई नहीं चढ़ पाया है। भूटान में स्थित इस पर्वत पर अर्धमानव यति रहता है। कई पर्वतारोहियों समेत स्थानीय लोगों ने भी दावा किया है कि उन्होंने यति को देखा है। तिब्बत के लोग इससे डरते हैं और इसकी पूजा करते हैं। हम आपको आपकी जानकारी के लिए बता दें, ऊंचे पहाड़ को तिब्बत के लोग भगवान मानते हैं। इसकी वजह से भी गंगखर पुनसुम की चोटी पर जाने की इजाजत नहीं है और इस पर्वत पर जाने के लिए इजाजत इसलिए नहीं दी जाती है क्योंकि अगर कोई इस पर्वत पर चढ़ेगी तो वह इस पर्वत का अपमान भी कर सकता है। इसीलिए पर्वत पर किसी को भी चढ़ने की इजाजत नहीं दी जाती है। नंबर दो, टाइगर नेस्ट। भूटान के सबसे प्रसिद्ध मठों में से एक टाइगर्स नेस्ट मोनेस्ट्री है। इस बौद्ध मठ को तख्तसांग भी कहा जाता है। भूटान की पारो घाटी में एक ऊंची चट्टान पर यह टंगा सा दिखता है। इसका निर्माण 1690 में एक गुफा के आसपास किया गया था। उस गुफा में गुरु पद्म संभव ने पहली बार ध्यान लगाया था और कुछ लोगों का कहना है कि उन्होंने यहाँ पर तीन साल तीन महीने तीन दिन तीन घंटे तक कठिन तपस्या की थी। हम आपको बता दें, पद्म संभव दूसरे गुरु के नाम से भी जाने जाते हैं और वहीं पर यह मठ बनाया गया है। किंवदंती है कि गुरु पद्म संभव एक बाघिन पर सवार होकर यहाँ पहुंचे थे। इसी वजह से इस मठ को टाइगर्स नेस्ट नाम दिया गया है। अब इस मठ में चार मंदिर हैं जहां बौद्ध धर्मगुरुओं के लिए रिहायशी आवास हैं और यहाँ पर जाने से काफी सुकून भी मिलता है। इसीलिए इस जगह पर दुनिया भर से लोग घूमने के लिए आते हैं। नंबर एक, ज्ञानगंज। ज्ञानगंज वर्तमान समय में तिब्बत में कैलाश पर्वत और मानसरोवर झील के पास स्थित है। धार्मिक मान्यता के मुताबिक यहाँ पर एक आश्रम स्थित है। इस आश्रम का निर्माण भगवान विश्वकर्मा ने किया है। इस स्थान पर भगवान राम, श्री कृष्ण, बुद्ध आदि अभी शरीर रूप में स्थित हैं। इसके अलावा आश्रम में महर्षि वशिष्ठ, विश्वामित्र, महायोगी गोरखनाथ, श्रीमद शंकराचार्य, भीष्म कृपाचार्य, कणाद, पुलस्त्य को भौतिक रूप में देखा जाता सकता है। यहाँ पर सैकड़ों राशियों को हजारों सालों से ध्यान करते हुए देखा जा रहा है। स्वामी विशुद्धानंद परमहंस ने सबसे पहले लोगों को इस जगह के बारे में जानकारी दी थी। यहाँ पर पर यहाँ पर श्री कृष्णा शारीरिक रूप से बहुत ही कम लोगों को दिखते हैं, इसीलिए इस जगह को रहस्यमय जगह भी कहा जाता है और यह रहस्यमयी जगह पूरी दुनिया में फेमस है। इसीलिए दुनिया के हर एक कोने से पर्यटक इस जगह को निहारने आते हैं और इसलिए यह जगह बहुत ही पवित्र जगह मानी जाती है। अब यहाँ तक वीडियो देख ली है तो फिर वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलना। धन्यवाद।